क्योंकि उन जी जी जी। Okay, can I start now? Hello. तो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं व्यंजनों की, और जो आगत भाषाओं के व्यंजन है उन व्यंजनों का और उन शब्दों का प्रयोग हम आगत भाषाओं के शब्दों में करते हैं, इसलिए हमें उन पर भी ध्यान देना आवश्यक हो जाता है। अरबी, फारसी, तुर्की, अंग्रेजी, इनके शब्द हम हिंदी के रोज के प्रयोग में हम करते हैं। तो मैं यहाँ बताना चाहूँगा कि क नुक्ता, क के नीचे बिंदु होता है, उसको क नुक्ता कहते हैं, नुक्ता। ख नुक्ता, ख ख होता है, उसका उच्चारण ख जैसा होता है, घर्षण होता है। फिर ग नुक्ता, इसमें ग ग इस तरह से उसका उच्चारण होता है। फिर ज ज, जो ज है उसे ये अलग है, ज, इसमें ज के नीचे नुक्ता होता है। फिर है फ फ, जो फ है ये फ है, ये दांत और ओठ दोनों के मेल से इसका उच्चारण आगे होता है, घर्षित होकर होता है। और उसके बाद में व भी है, अंग्रेजी के शब्द में वैन जो हम बोलते हैं वैन, तो ये भी एक दंत्योष्ठ ध्वनि है। तो यहाँ पर <clears throat> हमें ये बताना ज़रूरी हो जाता है कि ये जो हमारी वर्णमाला में जो वर्ण है क, ख, ग, फ और ज, इससे भिन्न इसका उच्चारण है। और में यदि हम भेद नहीं कर पाएंगे तो अर्थ बदल जाएगा। जैसे आप कलम हम कहते हैं और क, क से कत, हाँ, क से वकालत, वक, वकील या वकालत हम जो बोलते हैं, तो यहाँ पर जो क, क का उच्चारण हो रहा है इस समय जीवा पश्च जो है ये अली जीवा को लगती है और हवा स्पर्श होकर बाहर निकलती है। तो जैसे कत्ल है या भक्त, आप ये कहते हैं एक शब्द है भक्त और दूसरा है वक्त, तो यहाँ जो क का उच्चारण है एक भक्त में और एक तरफ वक्त में, तो यहाँ आपको पता चल जाता है उच्चारण स्थान का।
वह भक्त में <clears throat> भक्त में जो उच्चारण हो रहा है उस समय जीवापश्य कोमल तालु को लग रही है। और वक्त में यहाँ जीवापश्य जो है ये अली जीवा को लग रही है। ये दोनों के उच्चारण प्रयत्न में स्थान पर अंतर भी है। और एक शब्द है कलम, दूसरा है कलम। कलम कलम। ये कलम जो लिखने वाली है, जिसको हम पेन कहते हैं, वह कलम है। और दूसरा है कलम, क के नीचे नुक्ता और लम, कलम। तो यह कलम क्या होता है, जो आ, वाक्य में प्रयोग करते समय हम कहते हैं उसका सिर कलम कर दिया है या उसका सिर काट दिया है, उसका सिर कत्ल कर दिया है। तो ये कलम जो नुक्ता वाला जो है, क के नीचे नुक्ता और लम, कलम, इसका अर्थ इस तरह से होता है काटना या कत्ल करना। और जो कलम है जिसमें नुक्ता नहीं होगा, कोमल तालु स्पर्श व्यंजन, ये लिखने वाला जो पेन होता है उसके लिए इसका अर्थ होता है। दूसरा बात है ज और ज, ज, च, छ, ज, झ। इसमें ये जो ज है, ज, ज में यह जैसा हमें उच्चारण आता है साथ में, तो ये ज तालव्य स्पर्श संघर्षी व्यंजन है, सघोष तालव्य स्पर्श संघर्षी व्यंजन है ये, इसमें अल्प प्राण महाप्राण भी है। और ज, ज देखिए उस समय ज का उच्चारण करते समय जीवा का अग्रभाग जो है वर्ष स्थान को लगता है, और ज का उच्चारण करते समय जीवा का अग्रभाग तालु को लगता है। दोनों का उच्चारण स्थान अलग है, इसलिए अलग अलग प्रकार की ध्वनि उच्चारित होती है। तो ज नुक्ता, ज, ज, ज के नीचे नुक्ता बिंदु होगा, तो इसके अगर हम अलग अलग उच्चारण नहीं करेंगे तो इसमें अर्थभेद कैसे होता है देखिए। एक है राज, राज और दूसरा राज, राज और राज। तो एक राज जो है इसमें जो तालव्य संघर्षी व्यंजन आ रहा है, स्पर्श संघर्षी व्यंजन आ रहा है, इसका अर्थ है शासन, शासन। राज मतलब शासन और राज, राज मतलब रहस्य। ये राज की बात है, ये राज की बात है। इसमें ज, अब ये ज कहाँ से उच्चारित होता है? जीवा का अग्रभाग वर्ष स्थान को लगता है और हवा घर्षित होकर बाहर आ रही है, तो ये सघोष वर्ष्य संघर्षी व्यंजन कहलाता है, क्योंकि इसके उच्चारण में हवा घर्षित होकर बाहर आ रही है।
फिर है ख ख ख, यहाँ घर्षण होता है, ख, एक ख है, दूसरा ख है। खबर, जैसे आप उच्चारण करें खबर, खास, ख्याल, अखबार, ये जो शब्द उच्चारित हो रहे हैं इसमें ख के नीचे बिंदु यानी नुक्ता होता है, लिखना आवश्यक हो जाता है। खबर, ख्याल, तो इसका उच्चारण उस ख से अंत भी होता है। ख से खंड, वो अलग हो गया खंड, ख या ख, ख, या घर्षण महसूस होता है, इसलिए ये संघर्षी व्यंजन है। तो खबर, खास, अखबार, ख्याल, ये है। हिंदी के अपने शब्द नहीं है, आगत है जो है ख के नीचे नुक्ता, इसका वर्गीकरण है कोमल तालु संघर्षी व्यंजन, अघोष कोमल तालु संघर्षी व्यंजन। दूसरा है अघ, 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 ग और घ दोनों में अंतर है। ग और अघ, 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 तो ग के नीचे नुक्ता जब होगा तो अघ जैसा उच्चारण होगा, गम। ग के नीचे नुक्ता और म, गम, गम। दाग, दाग, दा और ग के नीचे नुक्ता, ग, दाग। गजल, गजल, ग के नीचे नुक्ता, ज के नीचे भी नुक्ता, ल, कागज, कागज, का ग के नीचे नुक्ता और ज के नीचे नुक्ता, कागज। इस तरह से गैर आदि स्थान पर गैर, जो उर्दू का शब्द है गैर, तो ग के नीचे नुक्ता होगा। तो इस तरह से इसका वर्गीकरण जो है ये सघोष कोमल तालु संघर्षी व्यंजन है, और ख जो है वो अघोष कोमल तालु संघर्षी व्यंजन था, और घ अग जो है वह सघोष कोमल तालु संघर्षी व्यंजन है। इसके बाद फ, एक फ है, फ फ फ, फ से फल है ना, फ से फल, और दूसरा है फ, ऊपरी दांत नीचे के ओठ को लगेंगे और हवा घर्षित होकर बाहर आएगी। तो ये दंत्योष्ठ, अघोष दंत्योष्ठ संघर्षी व्यंजन कहलाता है। इसको यफ से लिखा जाता है। और जो हिंदी का जो फ है, क प फ, ये पी एच से लिखा जाता है। फ फल पी एच से लिखा जाता है। और ये जो आगत भाषाओं से अंग्रेजी से आया हुआ है या अरबी फारसी में भी इसका उच्चारण होता है, फ ये दंत्योष्ठ है, दांत और ओठ मिलते हैं, हवा घर्षित होकर बाहर आती है। और ये फसल, फसल, फैसला, फैसला, फसल, साफ, सफाई, इस तरह के शब्दों में ये उच्चरित होते हैं। माफ, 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 ऐसा नहीं, माफ। तो ऊपरी दांत नीचे के ओठ को लगते हैं, ये दंत्योष्ठ ध्वनि है, संघर्षी व्यंजन है। और इसका वर्गीकरण जो है अघोष दंत्योष्ठ संघर्षी व्यंजन कहलाता है। इसके बाद ज, ज, ज के नीचे नुक्ता होगा ज। जहां से स का उच्चारण होता है, स, ज, स, ज, स, यहां लगते हाथ स, ज, स, ज, अधिक कंपन होगा। हाँ, स में कम कंपन है और ज में अधिक कंपन है और हवा घर्षित होकर बाहर निकल रही है। तो जैसे स के लिए आपने लिखा है अघोष वर्ष्य संघर्षी व्यंजन, तो ये ज है, ज, ज के नीचे नुक्ता, ये अघो सघोष है। स जो है अघोष है, ज सघोष है। ये ज सघोष वर्ष्य संघर्षी व्यंजन कहलाता है। तो राज, हाँ, जहाज, जरूर, तो इस तरह के शब्दों में ये ज का उच्चारण होता है और इसके उच्चारण में घर्षण होता है, इसलिए संघर्षी व्यंजन है। जीवा का अग्रभाग वर्ष स्थान को लगता है और हवा घर्षित होकर बाहर निकलती है। स्वर तंत्र में अधिक कंपन होता है। तो इसका वर्गीकरण जो है सघोष वर्ष्य संघर्षी व्यंजन ज। फिर दूसरा व की बात की मैंने, व ऊपरी दांत नीचे के ओठ को लगेंगे। जैसे अंग्रेजी शब्द van, V A N, V A N, van, van, इसके उच्चारण में भी घर्षण होता है, ऊपरी दांत नीचे के ओठ को लगते हैं। तो ये ध्वनि है सघोष, सघोष दंत्योष्ठ संघर्षी व्यंजन। जैसे फ है ये नुक्ता वाली ध्वनियाँ हो गई। लेकिन हिंदी है जिसमें नुक्ता है, अपनी ध्वनियाँ है, अड़ और अढ़, अड़ और अढ़, ड और ढ, जहाँ से ड और ढ उच्चरित होता है वहीं से ये ध्वनियाँ भी उच्चरित होती है। अंतर इतना है कि ड के उच्चारण में और ढ के उच्चारण में जीवा मूर्धा स्थान को लगी है, जीवा मूर्धा स्थान को लगकर हवा स्पर्श होकर बाहर आती है। लेकिन अड़ और अढ़, अढ़, अड़, अढ़, इनके उच्चारण में जीवा मूर्धा स्थान को लगकर झटके से नीचे आती है, तुरंत नीचे आ जाती है झटके से, ठीक है, और जीवा पलट कर वहाँ जाती है, ठीक है। तो और ये अड़ और अढ़ ध्वनि जो है ये शब्दों में मध्य और अंत स्थान पर ही उच्चरित होते हैं, आदि स्थान पर ये दोनों ध्वनियाँ उच्चरित नहीं होती, इनसे कोई शब्द तैयार नहीं होता। जो आदि स्थान पर ध्वनियाँ उच्चरित होती है उससे शब्द बनते हैं, शब्द तैयार होना है तो आदि स्थान पर वो ध्वनि होनी चाहिए, उस ध्वनि से जो शब्द बनेंगे उसे हम आ, शब्द तैयार करने वाली ध्वनि कहेंगे। परंतु जिन शब्दों में जो ध्वनियाँ मध्य स्थान पर और या अंत स्थान पर आती है उसको इस तरह से नहीं कहा जाता है, क्योंकि ध्वनियाँ तो अलग-अलग स्थान पर आ सकती हैं। बहुत सारी ध्वनियाँ हैं, आदि मध्य अंत्य तीनों स्थान पर पाती है, लेकिन कुछ ऐसी ध्वनियाँ हैं जो मध्य स्थान पर ही पाती है, कुछ ध्वनियाँ ऐसी है जो मध्य स्थान और अंत स्थान पर ही पाती है, शब्दों में आती है। जैसे अण है, अण मूर्धन्य न, मूर्धन्य नासिक्य व्यंजन अण, इससे कोई शब्द तैयार नहीं होता, ये आदि स्थान पर उच्चरित नहीं होती। इस ये शब्दों में मध्य स्थान पर और अंत स्थान पर उच्चरित होती है। जैसे कण्व, कण्व, कण्व ऋषि का नाम होगा, कण्व, क, अण और व लिखना होगा। अक्षुण्ण, अक्षुण्ण वो द्वित्व रूप में अंत में आ रहे हैं, अक्षु, क्षु और आधा ण और फिर पूरा ण, अक्षुण्ण। तो ये अंत स्थान पर भी उच्चरित होती है। और ठंडा, जैसे ठंडा है, ठंडा में अब वो वर्गीय व्यंजन के साथ में संयुक्त रूप में आ रहा है, इसलिए वो उसी तरह से आ रहा है और उसके लिए हम अनुस्वार का प्रयोग कर रहे हैं। डंडा, हाँ, ठंडा, दंड, कंठ, इन शब्दों में जो संयुक्त रूप में नासिक के व्यंजन आ रहा है, वह मूर्धन्य नासिक के व्यंजन है। क्यों? कि ये ट, ठ, ड, ढ मूर्धन्य नासिक के व्यंजन के साथ संयुक्त रूप में आई है और इसलिए इस नासिक के व्यंजन के लिए अनुस्वार का प्रयोग किया जाता है। फिर अंग है, अंग तो ये कंगा, कंघा जो हम बाल बनाते हैं, कंघा, फिर कंगन, गंगा, पंखा, पंख, इस तरह के जो शब्द है जिसमें क ख ग घ इसके साथ में संयुक्त रूप में उसी वर्ग का नासिक के व्यंजन ंग आ रहा है, तो लिखने में इस ंग के स्थान पर हम अनुस्वार का प्रयोग करते हैं। परंतु वांग्मय, वांग्मय, वांग्मय में वा लिखकर ंग हलंत लिखते हैं और उसके साथ में म और य बाद में लिखते हैं। तो ये ंग और म का ये संयुक्त रूप है। तो ये दोनों अलग-अलग वर्ण, दोनों अलग-अलग वर्ग के ये नासिक के व्यंजन है। क वर्ग का नासिक, नासिक के व्यंजन ङ और प वर्ग का नासिक के व्यंजन म, ये दोनों अलग-अलग वर्ग के नासिक के व्यंजन होने के कारण लिखने में यहाँ ंग को हलंत रूप देकर लिखना आवश्यक हो जाता है। यहाँ पर हम अनुस्वार के साथ उसको नहीं लिख सकते, अनुस्वार उस ग के लिए अनुस्वार का प्रयोग नहीं करते हैं। अनुस्वार का प्रयोग तभी करना है व्यंजन अपने अपने संयुक्त रूप में उच्चारित होते हैं। मतलब दो बार एक, है ना। तो जैसे सम्मान है, सम, ठीक है, अन्न है, तो यहाँ पर पहला जो नासिक के व्यंजन अर्ध रूप में होगा, दूसरा पूर्ण रूप में होगा। तो द्वित्व वायु में भी दो प्रकार के नासिक के व्यंजन, दो नासिक के व्यंजन हो गए एक ही वर्ग के। द्वित्व का मतलब दो बार एक ही नासिक के व्यंजन, एक ही व्यंजन, इसका मतलब द्वित्व होता है। तो यहाँ पर भी पहला अर्धरूप लिखना है, दूसरा पूर्ण रूप लिखना है। तो दूसरा एक बताते हैं न्य, च छ ज झ न्य, न्य, न्य। तो ये न्य जो है इसका उच्चारण तालव्य नासिक के व्यंजन कहलाता है, इसका वर्गीकरण, और ये इसी वर्ग के साथ व्यंजनों के साथ उच्चारण होता है। च छ ज झ के साथ जब न्य संयुक्त रूप में उच्चारित होगा तब इस न्य के लिए भी अनुस्वार का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, जैसे मंजन, मंजन, पंचांग, पंच, हाँ, पंजा, पंजा, तो यहाँ पर ज के साथ में ञ का उच्चारण आ रहा है और इसे अनुस्वार के द्वारा लिखा जाना है। परंतु जब वर्ण विग्रह आप करते हैं, वर्ण विच्छेद करते हैं, किसी शब्द का आपको वर्ण विच्छेद करने के लिए कहा जाएगा कि भाई ये पंजा शब्द है, पंजा शब्द है, इसको आपको इसका वर्ण विच्छेद किए, इसमें कौन कौन से वर्ण किस क्रम में आए हैं उसको लिखिए। तो कैसे लिखेंगे? प हलंत, अ, उसके बाद में ञ हलंत, ज हलंत और आ। इस तरह से इसे इसका वर्ण विच्छेद करना होगा। तब आपको पता चलता है इसमें ञ और ज ये संयुक्त रूप में आए हैं, ये दोनों एक ही वर्ग के हैं। और ञ के लिए अनुस्वार का प्रयोग उसके पूर्व आने वाले अ मतलब स्वर के साथ, स्वर के ऊपर होता है। चूंकि ये अ स्वर व्यंजन के साथ जुड़ा होता है, इसके लिए कोई अलग से मात्रा नहीं है, अलग से मात्रा नहीं है, इसलिए उसके ऊपर हमें दिखती है। परंतु जहां मात्राएं हैं, जो स्वरों के लिए मात्राओं का प्रयोग हो रहा है, उस मात्रा के ऊपर उस अनुस्वार का अनुस्वार दिया जाता है, ठीक है ना। तो अनुस्वार की भी बात यहाँ हो रही है, तो अनुस्वार किस लिए प्रयोग होता है? अनुस्वार नासिक्य व्यंजन के लिए उच्चरित प्रयोग होता है। जब ये नासिक्य व्यंजन अपने अपने वर्ग के व्यंजन के साथ उच्चरित, संयुक्त रूप में उच्चरित होते हैं, तब नासिक्य व्यंजन के स्थान पर अनुस्वार का प्रयोग किया जाता है। अनुस्वार का मतलब बिंदु, ठीक है। और इसमें एक परिकल्पना है अनुनासिकता। एक अनुस्वार हो गया, जैसे आपने देखा है कि वर्णमाला में अ के ऊपर बिंदु दिया जाता है, हाँ, क, अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, अम और आ। ये अम जो है, अ के ऊपर बिंदु जो दिया जाता है, ये अनुस्वार के लिए बताया जाता है। अ का मतलब स्वर, यहाँ अ का मतलब स्वर, स्वर के ऊपर, स्वर के ऊपर बिंदु अनुस्वार। अब ये अनुस्वार किस लिए होगा? नासिक्य व्यंजन के लिए होगा। जब ये नासिक्य व्यंजन अपने अपने वर्ग के व्यंजन के साथ संयुक्त रूप में उच्चरित होते हैं, तब इस नासिक्य व्यंजन के लिए अनुस्वार का प्रयोग किया जाता है। इतना आपको अच्छी तरह से ध्यान में रखना है।
और जब ये नासिक के व्यंजन, जिसको हम पंचमाक्षर भी कह सकते हैं, जब ये नासिक के व्यंजन द्वित्व रूप में उच्चरित हो गए या दूसरे अन्य किसी वर्ग के, दूसरे वर्ग के व्यंजन के साथ उच्चरित होंगे, तब इस नासिक के व्यंजन को अर्ध रूप में लिखा जाएगा। जैसे अन्य लिखना है, अ और य, अब यह दूसरा अन्न, ये न और फिर पुराना, तो यहाँ दो बार द्वित्व आया है। सम्मान, स आधा म पूरा म आ न, सम्मान। जन, ज आधा न और म, जन। तो इस तरह से ये अलग-अलग हमें इसके जो नियम है उस तरह से हमें इसको लिखना होगा। हम आगे बात कर रहे हैं अनुनासिकता। अनुनासिकता जो स्वरों पर होती है, वो स्वरों का गुण है अनुनासिकता ग्रहण करना। अब अनुनासिकता मतलब नासिक के व्यंजन नहीं है, <clears throat> अनुनासिक स्वर है, अनुनासिक स्वर है। <clears throat> जैसे आपने देखा है पहले कि स्वरों का उच्चारण करते समय या स्वर ध्वनियों का उच्चारण करते समय मुख से हवा बिना बाधित होकर बाहर निकलती है, अब मौखिक स्वर उच्चरित होते हैं, मुखर स्वर कहेंगे इसको या मौखिक स्वर। अब <clears throat> अनुनासिक स्वरों का उच्चारण होते समय क्या होता है, हवा मुख के साथ साथ नासिका से भी बाहर आती है, एक साथ, मुख से और नासिका से, मुख मार्ग और नासिका मार्ग दोनों से एक साथ हवा बाहर आती है और एक अनुनाद सा ध्वनि सुनाई देता है। ये अनुनाद ही अनुनासिकता है, ठीक है। तो या हम इसको कह सकते हैं स्वर के साथ की नासिक्यता ये अनुनासिक है, अनुनासिकता है, और स्वर के बाद की नासिक्यता ये अनुस्वार है। दोनों में अधि अंतर, अंतर बताना होता है या होगा। तो स्वर के बाद की नासिक्यता, नासिक्य व्यंजन स्वर के बाद आने वाला वह अनुस्वार कहलाता है, और स्वर के साथ, स्वर के साथ की नासिक्यता ये अनुनासिकता कहलाता है। सभी स्वर जो है अनुनासिकता ग्रहण करते हैं। अनुनासिकता चंद्र बिंदु द्वारा दर्शाई जाती है। चंद्र और उसमें बिंदु, चंद्र बिंदु द्वारा अनुनासिकता दर्शाई जाती है। यदि शिरोरेखा पर, शिरोरेखा क्या है? जो जैसे क लिखा तो उसके जो आड़ी लाइन हम लोग ऊपर खींचते हैं उसको हम शिरोरेखा कहेंगे, है ना। तो इसके ऊपर यदि मात्राएं हैं, शिरोरेखा पर यदि मात्राएं हैं, मात्राएं किसकी है? आ, ये की मात्रा है, ई की मात्रा है, ये, ऐ, ओ, औ, ये जो शिरोरेखा के ऊपर मात्राएं होती है उस समय अनुनासिक ध्वनि या अनुनासिकता का चिन्ह हमें देना है तो वह केवल बिंदु द्वारा दर्शाया जाता है। प्रायः अनुनासिकता चंद्र बिंदु द्वारा दर्शाई जाती है। यदि शिरोरेखा पर कोई मात्रा नहीं है तो ये अनुनासिकता जो है चंद्र बिंदु द्वारा दर्शाई जाएगी, और यदि शिरोरेखा पर मात्राएं हो तो ये अनुनासिकता केवल बिंदु द्वारा दर्शाई जाती है। उदाहरण आप देख लीजिए, खींचना या सींचना, तो सी लिखकर बिंदु दो और फिर चना लिखो, सींचना या खींचना, है ना। औंध, औंध, तो औ के बाद बिंदु दे दो, फिर ध लिखो। ईंट, ईंट, दीर्घ ई, उसके बीच में बिंदु ट, ईंट, ब्रिक जो आप कहते हैं ईंट। अब मान लीजिए मुखर स्वर और अनुनासिक स्वर में हमें भिन्नता बतानी है तो इसका उच्चारण कैसे होगा? आप इसको उच्चारण आप देख सकते हैं, आपको भी अभ्यास करना होगा। तो मुखर स्वर के समय में केवल मुख से हवा बाहर निकलती है और अनुनासिक स्वर के समय में मुख के साथ साथ नासिका से भी हवा बाहर निकलती है और ये नाक थोड़ा फूलेगा, ठीक है। तो अ, अ, आ, आ, ई, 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 उ, ऊ, उ, ऊ, ए, ऐ, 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 ओ, ओ, औ। अनुनाद सा यही अनुनाद जो है मुखर स्वर और अनुनासिक स्वर। जैसे आधी लिखा है, क्या लिखा है? आधी। आधी का मतलब हाफ, आधा, आधी, ठीक है, आधी रोटी, तो ये आधी का मतलब हाफ। और दूसरा है आंधी, आंधी, आ के ऊपर चंद्र बिंदु और धी, आंधी, आधी, आंधी। देखिए यहां पर आपको दोनों में अंतर महसूस हो रहा है उच्चारण में, और इसके कारण भी यहाँ शब्दों के अर्थ में अर्थभेद हो रहा है। दोनों शब्द अलग अलग है, आधी और आंधी।
आंधी मतलब जो बहुत तेज वर्षा, तूफान, हवा चलेगी, ये आंधी तूफान कहा जाता है, आंधी। और ये आधी। इस तरह के और भी कई सारे शब्द हैं। अभी में में और मैं, म के ऊपर एक ही मात्रा और बिंदु, और मैं में म के ऊपर दो मात्राएं और बिंदु, तो इसमें भी अनुनासिकता है। इसमें एक में ऐ है, एक में ए है और एक में ऐ है। मैं, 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 इस तरह से ये अंतर है। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना होगा। आप इस तरह से शब्द लिख सकते हैं। आप आ, और भी शब्दकोश का प्रयोग करते हुए अनुनासिक शब्द जो है उससे जो शब्द तैयार हो रहे हैं और या शब्दों में आदि मध्य अंत स्थान पर उच्चारित हो रहे हैं, ऐसे शब्द आप लिखें। आप आपके पाठ्य पुस्तक में भी कई सारे शब्द ऐसे आते हैं, आप उसको लिखें, एक उसकी सूची बनाइए। अ के ऊपर चंद्र बिंदु या आ के ऊपर चंद्र बिंदु, ई के ऊपर चंद्र बिंदु, ई के ऊपर बिंदु, उ, उ तो मात्रा होती है, उंगली, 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 तो इसमें भी उ के ऊपर चंद्र बिंदु होगा। दीर्घ ऊंट, जैसे ऊंट लिखा है, ऊंट कैमल, तो ऊंट में भी दीर्घ उ और चंद्र बिंदु और ट इस तरह से लिखा जाएगा। तो ये सारे जितने भी वर्ण है, दस वर्ण मान लेते हैं हम लोग, अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, ये दस वर्ण, ये दसों वर्णों पर अनुनासिकता होती है और इनसे शब्द भी तैयार होते हैं और शब्दों में आदि मध्य अंत तीनों स्थान पर ये उच्चारित होते हैं और लिखे जाते हैं। कब कैसे लिखे जाते हैं? जिस व्यंजन पर मात्रा नहीं है या जिस स्वर पर मात्रा नहीं है वहां पर ये चंद्र बिंदु द्वारा लिखे जाते हैं और जिस पर मात्राएं हैं वहां पर ये बिंदु द्वारा लिखे जाते हैं। जैसे आप देखते हैं है, है और हैं, एक क्या है, एक वचन है क्रिया, दूसरे बहुवचन क्रिया है। है एक वचन क्रिया, है बहुवचन क्रिया, ठीक है। तो यहाँ पर बिंदु का अनुनासिकता का भेद है। तो इस तरह से ये अनुनासिकता और मुखर स्वर, अनुनासिक स्वर और मुखर स्वर दोनों भिन्न है। अनुनासिकता नासिक के व्यंजन नहीं है, इसको आपको सही तरह से ध्यान में रखना होगा। नहीं तो कई सारे किताबों में इस तरह से दिया जाता है कि ये अनुनासिकता जो पंचमाक्षर है उसके लिए की जाती है, ये गलत धारणा है। उस पंचमाक्षर के लिए अनुस्वार का प्रयोग किया जाता है जब ये अपने अपने वर्ग के व्यंजन के साथ संयुक्त रूप में उच्चरित होते हैं। अब इसका भी एक उदाहरण मैं बता दूं, अनुस्वार और अनुनासिकता का। अनुस्वार में हंस एक शब्द है हंस, दूसरा है हंस क्रिया, हंसना क्रिया। तो हंस में ह के ऊपर बिंदु और स, ये हंस है, यहाँ न का उच्चारण हो रहा है। और हंस, हंस यहाँ पर अ के साथ में अनुनासिकता है, हंसना क्रिया हंस। तो इसका जब हम वर्ण विग्रह करेंगे हंस का, हंस का मतलब है पक्षी, हंस पक्षी, और हंस जो है दूसरी क्रिया है, हंसना क्रिया। जब हंस लिखेंगे ह के ऊपर बिंदु और स, इसका वर्ण विच्छेद करते समय आप लिखिए ह हलंत, अ, न हलंत और स। इस तरह से हंस शब्द का वर्ण विच्छेद होगा। रूप में है, दो वर्ष स्थान के हैं, स भी वर्ष प्रयोग उसके पूर्व आने वाले अ जो ह के साथ मिला हुआ होता है उस पर जाता है, ठीक है ना। तो यह हंस, ह उसके ऊपर बिंदु, बाद में स, ऐसा लिखा जाता है हंस। लेकिन हंस क्रिया जो है ह के साथ में यहाँ अ जो है ये अनुनासिक अ है, तो इसका वर्ण विच्छेद ऐसा होता है, ह हलंत, अ के ऊपर अनुनासिकता, फिर स, ह हलंत, अ के ऊपर अनुनासिकता और स। ये हंस, हंस जो हंसना जो क्रिया है, ये हंस जो शब्द है, इसका वर्ण विच्छेद इस तरह से होता है। तो यहाँ इस तरह से भेद होना जरूरी है। तो मैंने आपको संक्षिप्त में बताया कि स्वर के बाद की नासिक्यता, स्वर के बाद की नासिक्यता वह अनुस्वार कहलाती है, ठीक है। और स्वर के साथ, क्योंकि स्वर का उच्चारण करते समय मुख के साथ साथ नासिका से भी हवा बाहर निकलती है, तो इसलिए स्वर के साथ की नासिक्यता ये अनुनासिक स्वर कहलाती है, ठीक है। ये दोनों में इस तरह से भेद है। अभी हम आते हैं तो ये जो स्वर्ण है इसको हम लोग खंडीय ध्वनियां भी कहते हैं। स्वर और व्यंजन जो है ये खंडीय ध्वनियां के अंतर्गत आता है। Segmental, supra segmental, segmental, segmental का मतलब खंडीय ध्वनियां, ठीक है। तो खंडीय ध्वनियों में स्वर और व्यंजन आते हैं। किसी अगर हम लोग व्यंजन का खंड करते हैं तो व्यंजन को हलंत लिखकर उसके बाद में उसका स्वर उच्चारित होता है, वो उस तरह से लिखते हैं। इसलिए से इसको ये खंड किया जा सकता है, अलग अलग किया जा सकता है। और खंडेतर ध्वनियाँ है, फिर इसमें दिया हुआ है खंडेतर ध्वनियाँ। खंडेतर ध्वनियाँ जिसका हम खंड नहीं कर सकते, जिन ध्वनियों का या उसका खंड नहीं कर सकते, ऐसे ध्वनियों को खंडेतर ध्वनियाँ कहा जाता है। यदि हम उसका खंड करेंगे तो उसका अर्थ या कुछ भी नहीं रहेगा, है ना। जैसे मात्रा है, इसमें पांच प्रकार हम बताते हैं। मात्रा, बलाघात, अनुतान, संहिता, इस तरह से ये खंडेतर ध्वनियां है जिसका खंड नहीं किया जा सकता, ठीक है ना। अब जैसे अनुनासिकता है, उसका खंड नहीं किया जा सकता, उसको अ और जो उसके ऊपर चंद्र बिंदु है वो अलग अलग नहीं किया जा सकता, क्योंकि उसके साथ ही लिखना होगा, लिखना भी होगा, उच्चारण भी उसी तरह से होगा, है ना। अभी जैसे कि उच्चारण करके बताया मैंने अनुनासिक स्वरों का उच्चारण जैसे करके बताया है, तो ये अलग अलग नहीं लिख सकते हैं, ये एक है, इसका खंड नहीं हो सकता, इसलिए खंडेतर ध्वनि में ये अनुनासिकता आती है, ठीक है। मात्रा, मात्रा ये व्यंजन के साथ जुड़ी होती है। मात्रा जो स्वर ध्वनियों को उच्चारण करने के लिए जो समय लगता है और उस समय के अनुसार जो मात्राएं दी जाती है, ह्रस्व मात्रा, दीर्घ मात्रा, दीर्घतर भी होता है, हाँ, अति दीर्घ भी होता है। भाषा विज्ञान की श्रेणी में यदि भाषावली में हम बात करेंगे तो इसमें इस तरह की मात्राएं हैं। ह्रस्व मात्रा है, दीर्घ मात्रा है, अति दीर्घ मात्रा भी है। हाँ, और जैसे दीर्घ है तो उसको आ, कम दीर्घ वाला भी है। जैसे मैंने आ, ये की बात आपको बताई थी, जैसे ह के पूर्व ये का उच्चारण ये ह्रस्व जैसा होता है, तो ये तो दीर्घ है, एक और अनेक, एक अनेक, इन शब्दों में ये का उच्चारण जो दीर्घ है, लेकिन मेहमान है। ये उच्चारण के का कोई अलग से वर्ण नहीं है। लेकिन जब आईपीए में लिखते हैं, आईपीए मतलब इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट्स में इसमें लिखते हैं, तो उसमें क्रिटिक्स साइन होते हैं, तो उसके नीचे में एक बिंदु दिया जाता है, स्वर के साथ में एक बिंदु नीचे दिया जाता है, तो वो दर्शाता है कि इसकी दीर्घता कम है। तो इस तरह से जब आप शुद्ध प्योर लिंग्विस्टिक्स पढ़ेंगे तब इसकी बात उसमें आपको बताई जाती है। तो ये अभी हिंदी के भाषा विज्ञान के साथ, हिंदी के साथ में इसका हिंदी का भाषा विज्ञान के साथ में हम इसकी बात कर रहे हैं। तो वर्ण की जब क्योंकि हिंदी हम देवनागरी लिपि में लिखते हैं, देवनागरी वर्णों में लिखते हैं, तो उसमें इस तरह की व्यवस्था नहीं है, ठीक है। इसके बाद बलाघात, आघात, बल के साथ आघात, ठीक है, किसी ध्वनि पर बल देना।
जी।
हाँ बोलिए।
जी, आदि कंठनात्मक क्या है जी?
हाँ
आदि कंठनात्मक और खंडेतर ध्वनि में क्या अंतर अंतर है जी?
आधी कं हाँ हाँ मैंने अभी तो बताया, खंडीय ध्वनियों में और खंडेतर ध्वनियों में अंतर है। खंडीय ध्वनियां वे है जिसका
जी आदि कंठनात्मक, आदि कंड
आ, नहीं, आदि खंडनात्मक तो नहीं है ऐसी कोई ध्वनि, आदि खंडनात्मक तो नहीं है।
सु
हुँ? आपके इसमें सिलेबस में भी इस तरह से कोई शब्द नहीं आया है आदि खंडनात्मक, आया है क्या?
बुक में है जी।
नहीं नहीं, आदि खंडनात्मक नहीं है। खंडीय ध्वनियां और खंडेतर ध्वनियां ये दो प्रकार के हैं शब्दावली। खंडीय ध्वनियों में वर्णों का खंड किया जा सकता है, ठीक है, ध्वनियों का खंड किया जा सकता है, जैसे कि क, ख या ग, घ, च, ये जो शब्द उच्चरित हो रही है, जो ध्वनियां उच्चरित हो रही है, इसमें एक व्यंजन और एक स्वर उच्चरित हो रहा है, ठीक है ना। तो क हलंत अ ऐसा इसको लिखा जाता है, क हलंत प्लस अ, तो इसके एक जो ध्वनि है क, इसका खंड किया जा रहा है क और अ में। शुद्ध व्यंजन का खंड नहीं किया जा सकता और एकल शुद्ध जो व्यंजन है उसका उच्चारण हम नहीं कर सकते, मैंने पहले भी बताया था। ये दूसरे किसी व्यंजन के साथ संयुक्त रूप में आने के बाद ही जो पहला व्यंजन होता है अर्धरूप, उसका उच्चारण सही रूप से हम कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको पहले बताया था पक्का, क्या है पक। अभी देखिए यहाँ पर हमारी जीवा का पश्च भाग जो है कोमल तालु को लगा हुआ है, पक फिर का, है ना। तो अगर हम का बोलेंगे तो उसमें अ उच्चारित होगा क्योंकि हवा बाहर निकलेगी। हवा बाहर निकालने के लिए जीवा अलग होना जरूरी है, है ना। तो अ का उच्चारण होता ही है। स्वर का जब अंत में उच्चारण होगा तब हवा बाहर निकलेगी। हाँ, जो हवा रिलीज करने के लिए स्वर का उच्चारण अंत में होता है, अन्यथा नहीं होगा। जैसे कमल शब्द आप उच्चारण करें, कमल उच्चारण कीजिए सब लोग, कमल। मेरे मुंह की तरफ भी देखिए और आप भी उच्चारण करें, देखें कमल। तो मेरी जीवा का जो फलक है वो वर्ष स्थान को लगा हुआ है, नीचे नहीं आया, क्योंकि ल के बाद अ का उच्चारण नहीं हुआ है, है ना। हिंदी में कई सारे शब्द ऐसे हैं जो व्यंजन अंत है, व्यंजन से अंत होने वाले हैं, लेकिन लिखते समय उसको हलंत नहीं बताया जाता या लिखा जाता। ये प्रकृति हिंदी में नहीं है, वे संस्कृत में है। संस्कृत में उसकी प्रकृति है कि अंतिम ध्वनि यदि व्यंजनांत है तो उसको हलंत वो लिखते हैं, लेकिन हिंदी में इस तरह से नहीं है, क्योंकि वो शब्द भेद का कार्य नहीं कर रहे हैं वहां, ठीक है ना। लेकिन कहीं कहीं शब्द भेद का कार्य जब करते हैं तब उसको वहां पर बताना जरूरी हो जाता है। जैसे कि जगत और जगत, जगत और जगत, ये दो शब्द है, दोनों का उच्चारण एक ही जैसा हो रहा है, लेकिन एक जब लिखते समय हलंत लिखे और दूसरा बिना हलंत के लिखे, दोनों के अर्थ अलग अलग होते हैं। एक जो जगत है जिसमें हलंत हम लगाएंगे अंत में, वह उसका अर्थ है विश्व या संसार, और दूसरा जो जगत है उसका अर्थ है को कहा जाता है। से दो ये खंडीय ध्वनियों के अंतर्गत स्वर और व्यंजन आते हैं, जिसका हम खंड कर सकते हैं। स्वरों का खंड तो नहीं होता, लेकिन जब ये व्यंजनों के साथ स्वर जुड़कर आते हैं और कोई ध्वनि उच्चरित होती है तो उसमें स्वर और व्यंजन होती है, और ये दोनों अलग अलग है और ये खंडीय ध्वनियां। जैसे क लिखना है तो क के साथ अ मिला हुआ है, उसका कोई उसकी कोई मात्रा नहीं है। अब का बोलना है तो का ये एक ही प्रकार, एक ही ध्वनि है का, तो इसमें क और आ दो ध्वनियां, एक व्यंजन और एक स्वर के उच्चारण से ये बोली जा रही है, और लिखा भी उसको क और आ की मात्रा से लिखा जा रहा है, है ना। इसको दो बार उच्चारित नहीं करें, एक ही साथ उच्चारित हो रहा है, तो इसलिए इनको ये खंडेतर खंडीय ध्वनियां कहा जाता है। अब खंडेतर की बात मैंने बताई, खंडेतर जिसका खंड नहीं किया जा सकता, जिन ध्वनियों का खंड नहीं किया जा सकता वह खंडेतर ध्वनियां है, ठीक है ना। तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया अनुनासिक अनुनासिकता क्या है? चंद्र बिंदु द्वारा दर्शाई जाती है और ये अनुनासिकता सभी स्वरों पर होती है, सभी स्वर अनुनासिकता ग्रहण करते हैं। तो स्वर के साथ की नासिकता ये अनुनासिकता कहलाती है और इसको चंद्र बिंदु द्वारा लिखा जाता है। और जब ये संयुक्त रूप में व्यंजन के साथ स्वर आते हैं और तब इस स्वर के ऊपर अनुनासिकता होती है, तब उस व्यंजन के ऊपर हम अनुनासिकता दर्शाते हैं। उस व्यंजन के साथ यदि मात्रा है आ की, ओ की, ई की, तो उसके साथ में वो अनुनासिकता हम दर्शाते हैं। या जब मात्राएं हैं शिरोरेखा पर तो उसको हम बिंदु द्वारा दर्शाते हैं। ठीक है, तो जैसे मैंने बताया था आधी और आंधी, आधी और आंधी, आ के ऊपर चंद्र बिंदु और धी, और यहाँ आ के ऊपर नहीं है। उसी तरह से ईंट, ईंट बताएं, ई के ऊपर जो मात्रा होती है रेफ जैसे, उसके बीच में बिंदु लगाना होता है, तब ये ईंट होता है। ऊंट जो क्यामल है, ऊंट, दीर्घ वो ऊपर चंद्र बिंदु और फिर ट, तो ये ऊंट जो है, ये ऊ और चंद्र बिंदु ये एक ध्वनि है, अलग अलग ध्वनि नहीं है। ये आपको ध्यान में रखना होगा। ये ऊ और फिर उसके बाद में चंद्र बिंदु आप दे, उस तरह से नहीं होता, वो एक साथ है। तो इन ध्वनियों के लिए, इन स्वरों के लिए मात्राओं का प्रयोग होता है। जैसे अभी ऊ की मात्रा है, मान लीजिए बहु ए, बहु बहु ए, अब ये के ऊपर चंद्र बिंदु दिया जाता है। बात और बातें, बात बहुवचन बातें, यहाँ पर भी ये चंद्र बिंदु वाला है, परंतु यहाँ ये के लिए मात्रा का प्रयोग है, तो इसके साथ में जो अनुनासिकता आई है ये केवल बिंदु द्वारा दर्शा जा रही। बातें, रातें, समझ में आया? जैसे और भी ओ, ओ जैसे लड़कियों, लड़कों, तो लड़कों, लड़कों। तो जब हम रूपावली की बात करेंगे तब इस, इसका भी हम लोग इसकी भी बात करेंगे। जब ये तिर्यक रूप धारण कर लेता है, तिर्यक रूप जब बहुवचन तिर्यक रूप हम करते हैं किसी भी शब्द का, वो पुल्लिंग हो या स्त्रीलिंग हो, अंत में ओ या यो का उच्चारण होता है। ये अनुनासिक ओ या अनुनासिक यो है। और संबोधन रूप में ओ, यो, इस तरह का उच्चारण होता है। ठीक है, तो यहाँ अब बलाघात की बात हो रही थी, तो किसी ध्वनि पर या किसी शब्द पर हम बल देते हैं तो उसका अर्थ जो है बदल जाता है।
और उसी तरह से जैसे राम बाजार जाएगा, राम बाजार जाएगा, तो यहाँ राम पर हम जब बल दे रहे हैं तो केवल राम ही बाजार जाएगा जाएगा। पर है, अवश्यम भावी है, वो मना नहीं करेगा। तो इस तरह से अलग अलग अर्थ उसके निकलते हैं। और फिर अनुतान की बात हम करते हैं। अनुतान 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 क्या है? सुरों का या आवाज का जो उतार चढ़ाव है, आवाज या सुर, इसका जो उतार चढ़ाव है बोलते समय, इसको हम अनुतान कहते हैं। जैसे कोई एक सरल शब्द हम लेते हैं कि गीता गीता खाना खाती है, गीता खाना खाती है। ये हमने एक सरल वाक्य का उच्चारण किया, इसमें कहीं पर अधिक अनुतान वगैरह नहीं आया। गीता खाना खाती है। अभी यहाँ पर हम इस वाक्य को प्रश्नवाचक के रूप में बदलते हैं, इसमें कोई दूसरे शब्दों का प्रयोग नहीं करेंगे, इन्हीं शब्दों का प्रयोग करते हुए अनुतान के आधार पर ये प्रश्नवाचक भी बनेगा और ये आश्चर्यकारक शब्द भी बनेगा, आश्चर्यकारक वाक्य भी बनेगा। गीता खाना खाती है, इसमें केवल हमारे मुद्रा में थोड़ा सा जो है बदलाव होता है और अंतिम ध्वनि जो है, अंतिम ध्वनि जो क्रिया की होती है उसमें थोड़ा अधिक आवाज होगा, ठीक है, थोड़ा अधिक आवाज या सुर होगा। जैसे गीता खाना खाती है, गीता खाना खाती है, देखिए खाती का थोड़ा ऊंचा आया और फिर है का भी थोड़ा ऊंचा आवाज आया, तो इसमें आश्चर्य हुआ, गीता खाना खाती है।
गीता खाना खाती है, ये प्रश्नवाचक हुआ है। ठीक है, तो इस तरह से अनुतान के आधार पर कोई भी सरल वाक्य जो होगा ये आश्चर्यकारक तथा प्रश्नवाचक भी हम उच्चरित कर सकते हैं और ये दो प्रकार के वाक्य होंगे। जब ये प्रश्नवाचक होगा तो उसके बाद में आप लिखते समय उसको प्रश्न चिन्ह दें, और जब ये आश्चर्यकारक के मुद्रा में आपको बताना है या लिखना है तो वहां पर जो आश्चर्यकारक जो चिन्ह है उसको लिखें। इस तरह से ये होगा। अब दूसरा है संहिता। संहिता जिसको अंग्रेजी में जंक्चर भी कहा जाता है। अंग्रेजी में क्या कहा जाता है? जंक्चर। संहिता। जंक्चर का मतलब क्या है? जंक्शन। जंक्शन क्या है? किसी दो ध्वनियों का मेल, या जो जैसे हम जाते हैं किसी गांव तो लिखा रहता है कि ये जंक्शन स्टेशन है, तो यहाँ से दो तरफ रास्ते निकल जाते हैं, दो तरफ हम जा सकते हैं। इसी तरह से जंक्शन जो शब्द है, जंक्शन जो किसी शब्द में यदि हम किसी कुछ समय के लिए रुक जाते हैं, कोई शब्द हो या वाक्य हो, उस वाक्य में यदि हम किसी शब्द के बाद कुछ थोड़ा समय के लिए रुक जाते हैं तो जो वाक्य का अर्थ है बदल जाता है। ठीक है ना। या किसी शब्द, किसी शब्द में किसी अक्षर के बाद कुछ समय के लिए रुक जाते हैं तो उसका अर्थ भी बदल जाता है। तो इस तरह से इसको संहिता या विवृत्ति भी कहा जाता है, विवृत्ति भी कहा जाता है और अंग्रेजी में जंक्चर कहा जाता है। तो मैं कुछ वाक्य कहूंगा तो आप ध्यान से सुनिए और उसको लिख भी सकते हैं। रमा ने दवा पी ली। रमा ने दवा पी ली। अब पी दवा पी ली है और दवा पी ली है। देखिए, तो यहाँ एक वाक्य में जब मैं पीली बोल रहा हूं, दवा पीली है, तो यहाँ उस दवा का रंग जो है पीला है, ये लो, है ना, और दवा पी ली है, इसका मतलब है उसने अभी अभी दवा को पिया है। ठीक है, ये इस तरह से अर्थभेद हुआ है जंक्चर के कारण या संहिता के कारण।
ठीक है, उसके बाद में कंबल, कम बल, कम मतलब बहुत कम बल, प्रेशर। और दूसरा कंबल का मतलब है ओढ़ने वाला कंबल, क्विल्ट। उसी तरह से तुम हारे, तुम हार गए, तुम हारे, तुम्हारे, ये एक अलग सर्वनाम है। ठीक है, इसके बाद में मैं शब्द पर यदि वाक्य पर आता हूं तो रोको मत जाने दो, रोको मत जाने दो, रोको, यहां पर मैं इसके बाद थोड़ा समय के लिए पॉज ले रहा हूं, रुक रहा हूं। रोको मत जाने दो, रोको मत जाने दो। तो यहां पर इस तरह का जब हम वाक्य उच्चारण कर रहे हैं और कहीं किस अलग अलग समय में अलग अलग जगह रुक रहे हैं तो उस वाक्य का अर्थ पूरी तरह से बदल रहा है। रोको मत जाने दो, यहां पर जाने के लिए मना किया जा रहा है, रोकने के लिए कहा गया है। रोको मत जाने दो, तो यहाँ रोक रोकने के लिए मना किया है, जाने देने के लिए कहा गया है। तो इस तरह से ये संहिता या जंक्चर जिसे हम कह रहे हैं, पॉज किसी शब्द के बाद या किसी अक्षर के बाद हम ले रहे हैं, तो इस तरह से शब्दों के अर्थ में परिवर्तन हो जाता है। तो ये भी एक खंडेतर ध्वनियों का प्रकार है। अभी हम अक्षर की बात करते हैं, अक्षर की संकल्पना क्या है, अक्षर की क्या संकल्पना है, आप अक्षर किस किसे समझते हैं, आप में से कोई बता सकता है? अक्षर आप में से कोई भी बताए, जो भी आपको आता है वो बताइए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, मीना बताइए आप, मेरी आवाज सुन रहे हैं? अक्षर की क्या परिकल्पना है, क्या अक्षर से आप क्या समझते हैं, या अक्षर अक्षर आप किसे समझते हैं? क्योंकि आपके मन में कुछ ना कुछ तो अक्षर की परिकल्पना तो पहले से होगी, वो मैं जानना चाहता हूं, फिर आगे हम बढ़ना बढ़ना चाहेंगे। बताइए जल्दी, समय कम है। कौन प्रहाता बताना चाहती है? प्रता बताइए, कोई भी बताइए, जो भी आपके मस्तिष्क में इसकी परिकल्पना है उसे जल्दी बताइए, फिर इसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं तुरंत।
नहीं बताना चाहता कोई?
हेलो जी।
हाँ बोलिए। हाँ अकेला।
अक्षर एक लिखावट है।
हाँ।
अक्षर का आ,
हम्म बोलिए।
सर
हाँ हाँ।
शब्द जिसमें एक स्वर हो।
हाँ शब्द जिसमें एक स्वर हो और जिसमें एक, जिस शब्द में एक स्वर होता है वो एक अक्षर का शब्द कहलाता है। ठीक है? अब कुछ लोगों की जो परिकल्पना है या साहित्यकारों को भी जो परिकल्पना है कि वर्ण ही अक्षर है, आपने ऐसा सुना होगा कई बार। लोग कहते हैं कि वर्ण ही, वर्णों को ही अक्षर कहा जाता है, कहते हैं कि नहीं? तो ये परिकल्पना अलग है और नहीं है। जैसे कबीर कहते हैं कि ढाई आखर प्रेम का, सबने ढाई आखर प्रेम का मतलब प्रेम शब्द में ढाई अक्षर है या प्रेम ढाई अक्षर का शब्द है। अब ये कैसे होगा? तो ये परिकल्पना वर्ण ही अक्षर है इसकी है, और इसमें बताया जाता है कि व्यंजन जो है आधा अक्षर होता है, स्वर पूर्ण अक्षर होता है। क्या होता है? व्यंजन आधा अक्षर होता है, क्योंकि वह हलंत से लिखा जाता है और उसका अर्धरूप भी होता है, है ना। खड़ी पाई वाले व्यंजनों का अर्धरूप करते समय हम उसमें से खड़ी पाई निकाल लेते हैं। हुक वाले शब्दों का अर्धरूप लिखते समय उसमें से हम आधा हुक निकाल देते हैं। और जिन व्यंजन वर्णों में खड़ी पाई या हुक नहीं होता, ऐसे वर्णों को अर्धरूप लिखते समय हलंत के द्वारा उसको लिखे, लिखते हैं। ठीक है, ये परिकल्पना है और इसलिए व्यंजन को वे अर्ध अक्षर कहते हैं और स्वर को पूर्ण अक्षर कहते हैं। तो ढाई आकर प्रेम का ये जो ये जो संकल्पना है वो उस तरह की है। तो इसमें आप इस प्रेम शब्द का जब वर्ण विच्छेद करेंगे, उसको अलग अलग वर्णों में लिखेंगे, तो इसमें कौन कौन से वर्ण आते हैं देखिए, प हलंत, र हलंत, ए और म हलंत।
आते हैं? प हलंत, र हलंत, ये और म हलंत। अब देखिए इसका उच्चारण क्या हो रहा है? प्रेम। ओठ बंद है, म के बाद अ का उच्चारण नहीं हो रहा है। उच्चारण की बात हो रही है, लिखने की नहीं। तो जब उच्चारण की बात हो रही है, म के बाद अ का उच्चारण नहीं होता है, तब म हलंत के बाद अ नहीं लिखना है, ठीक है ना? तो प्रेम, प हलंत, र हलंत, ये और म हलंत। आप इसको देखिए, जो व्यंजन वर्ण हलंत वाला है, इसको आधे आधे लिखिए और स्वर जो आया है उसको एक, तो इसका काउंट काउंटिंग कीजिए, इसकी गणना कीजिए, तो कितना होता है? टू एंड हाफ, ढाई होता है। हुआ क्या मीणा जी? तो इस तरह से ये परिकल्पना उनकी है। जैसे रघुपति राघव राजा राम, दो अक्षर का तेरा नाम, तो इसका मतलब राम शब्द में दो अक्षर है, ऐसा वो मानते हैं। वो भी इसी तरह से वर्ण ही अक्षर है, वो परिकल्पना है। तो र हलंत आ और म हलंत, तो र हलंत जो है आधा, आ जो है एक और म हलंत है वो आधा, आधा एक और आधा मिलाकर ये दो हो गया है। तो ये परिकल्पना भाषा विज्ञान में नहीं चलेगी। भाषा विज्ञान की जो अक्षर की परिकल्पना है वो अलग है।
सर
हाँ बोलिए शैलजा,
सर डाउट ये है प्रेम में जब हम बोल रहे हैं तो उसमें अ का साउंड तो आएगा ना ये वर्ण तो पूरा है सर।
बोलो, प्रेम बोलो,
प्रेम
प्रेम शब्द बोलो। हाँ, म के बाद अ का उच्चारण नहीं हुआ तो प्रेम, तो उसके बाद अ का उच्चारण नहीं हुआ, प्रेम ऐसा नहीं हुआ।
बोला सर प्रेम।
कमल, कमल शब्द उच्चारण करो, कमल, कमल बोलिए।
लेकिन सर लिखते समय तो हम लिखते समय हम म पूरा लिखते हैं।
मेरी बात है, मेरी बात लिखने की नहीं है, मैंने उच्चारण की बात कही है, लिखने की बात नहीं कही है। मूल भाषा जो है मौखिक होती है, उच्चारण ध्वनियों का होता है, ठीक है ना, और ध्वनियों के लिए वर्ण का प्रयोग होता है। लेकिन जो जितना हम उच्चारण करें, जितनी ध्वनियों का हम उच्चारण करेंगे, उतनी ही ध्वनियां हम वहां लिखेंगे, ना कि अपने मन से और भी ज्यादा ध्वनियां लिख पाएंगे, है ना। यहाँ उच्चारण ध्वनियों की बात होती है और उसके आधार पर ये लिखा जाता है। समझ में आया? मैंने पहले भी कहा है आपको, बताया है सबको कि हिंदी में बहुत से शब्द है व्यंजनांत होते हैं, व्यंजन से अंत होने वाले होते हैं, लेकिन उसको लिखते समय अंत में हलंत नहीं लिखा जाता। संस्कृत में से यहाँ लिखा है तो म के नीचे हलंत लिखते हैं, ये संस्कृत में लिखते हैं, है ना। जब हम लिखते हैं स्व य के ऊपर भी लिखते हैं हम स्व में, ठीक है, हाँ ऐसा करते हैं।
जी।
तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है सभी को। तो भाषा विज्ञान की दृष्टि से अक्षर वह है सांस के एक झटके में, देखिए परिकल्पना देखिए, इसकी परिभाषा भी हम बाद में लिखते हैं।
जी।
सांस के एक झटके में, सांस मतलब हम जो श्वास लेते हैं, सांसें कहाँ से आती है? फेफड़ों से, है ना, मनुष्य के फेफड़ों से निकलने वाली सांस, हाँ, निकलने वाली सांस के एक झटके में जहां तक ध्वनि या ध्वनि समूहों का, ध्वनि या ध्वनि समूहों का उच्चारण होता है उसे अक्षर कहा जाता है। इसमें एक अक्षर एक स्वर होना अनिवार्य होता है, ठीक है। किसी शब्द में दो स्वर है या तीन स्वर है तो उसको हमें उतनी बार सांसें लेनी पड़ सकती है, ठीक है। और कई सारे ऐसे शब्द जो है वो एक स्वर के हैं जिसमें एक स्वर है और एक से अधिक व्यंजन है, एक या एक से अधिक व्यंजन है। तो जिन अक्षर उसे हम कहेंगे, एक अक्षर उसे कहते हैं जिसमें एक स्वर है। दो अक्षर हम उसे कहेंगे, दो अक्षर का शब्द उसे कहेंगे जिस शब्द में दो स्वर है। तीन अक्षर का शब्द उसे हम कहेंगे जिसमें तीन स्वर उच्चरित हो रहे हैं या लिखे जा रहे हैं। तो ये अक्षर की परिकल्पना भाषा विज्ञान के अनुसार इस तरह की है। आप इसकी परिभाषाएं लिख सकते हैं, लिखिए। फेफड़ों से निकलने वाली सांस के, फेफड़ों से निकलने वाली सांस के एक झटके में, एक झटके में जहां तक, जहां तक ध्वनि या ध्वनि समूहों का, ध्वनि या ध्वनि समूहों का उच्चारण किया जाता है, उसे एक अक्षर कहते हैं। एक अक्षर में एक अक्षर में एक स्वर होना अनिवार्य है। एक स्वर होना अनिवार्य है। जिस शब्द में एक स्वर होगा वो एक अक्षरी शब्द कहलाता है। जिस शब्द में एक स्वर होता है वह एक अक्षर का शब्द कहलाता है। जिस शब्द में दो स्वर होते हैं वह दो अक्षर का शब्द कहलाता है। जिस शब्द में तीन स्वर होते हैं वह तीन अक्षर का शब्द कहलाता है। इसी तरह से चार अक्षरी शब्द भी है, पांच अक्षरी शब्द भी है, लेकिन इनकी संख्या बहुत कम है। परंतु एक अक्षरी और द्विअक्षरी, दो अक्षरी शब्द अधिक है, तीन अक्षरी शब्द उससे थोड़े कम होंगे, चार अक्षरी और पांच अक्षरी शब्द जो है बहुत कम है। अब हम मैं कह रहा बता रहा हूं कि एक अक्षर का शब्द इसमें केवल स्वर भी हो सकता है, इस व्यंजन हो भी हो सकते हैं, सकते हैं, पांच व्यंजन भी हो सकते हैं। इसमें एक या एक से अधिक व्यंजन हो सकते हैं। तो एकाक्षरी शब्द में एक स्वर होना अनिवार्य है और एक या एक से अधिक व्यंजन हो सकते हैं। हाँ, एकाक्षरी शब्द में एक स्वर होना अनिवार्य है तथा एक या एक से अधिक व्यंजन हो सकते हैं। जैसे उदाहरण आप लिख लीजिए, जैसे मैंने शब्द कहा है आ, तो ये आ स्वर है, आ इसका कुछ अर्थ भी है, एक शब्द भी है। हम किसी को बुला रहे हैं तो वो आ के माध्यम से हम बोल रहे हैं। दूसरा शब्द है जा। जा, इसमें पहले व्यंजन है, बाद में स्वर है। एक व्यंजन एक स्वर, जा। ये भी सांस एक झटके में हम इसको उच्चारित कर रहे हैं। फिर है आज, आज, इसमें पहले स्वर है, बाद में व्यंजन है, इसको भी सांस के एक झटके में हम उच्चारित कर रहे हैं। इसके बाद में स्पष्ट, क्या है? स्पष्ट, स प अ श ट, स्पष्ट। तो इसमें भी एक ही स्वर है, पहले दो व्यंजन है, बाद में बीच में एक स्वर है, उसके बाद में और दो व्यंजन है। अब इसको लिखते समय इसकी आक्षरिक संरचना होती है। अक्षर की, किसी भी शब्द की आक्षरिक संरचना होती है, उसको कहलाते, कहते हैं। हिंदी में जैसे अभी एक अक्षर की बात कह रहे हैं हम लोग, तो उसमें उसके, उसकी आक्षरिक संरचना कैसे, उसमें स्वर और व्यंजन किस क्रम में आ रहे हैं, है ना, उसको आक्षरिक संरचना कहते हैं। स्वर को अंग्रेजी में वॉवेल कहते हैं और व्यंजन को कंसोनेंट कहते हैं। तो अंग्रेजी में जब हम लिखते हैं तब वो वी और सी की कल्पना होती है, वॉवेल कंसोनेंट की कल्पना होती है, वी सी। परंतु हम जब हिंदी में लिख रहे हैं, देवनागरी में लिख रहे हैं, हम उसको स्वर और व्यंजन बोल रहे हैं, तो हम स्वर के लिए स और व्यंजन के लिए वह लिखते हैं। ये परिकल्पना हमारी होनी चाहिए, स्वर के लिए स, व्यंजन के लिए वह। तो जब आ शब्द हमने लिखा है तो इसमें एक स्वर है, इसकी आक्षरिक संरचना एक स्वर की है। फिर जा शब्द हमने लिखा है तो व्यंजन और स्वर, व स, ये इसकी आक्षरिक संरचना होगी। उसके बाद दूसरा शब्द हमने बोला है आज, तो इसमें स्वर पहले है, बाद में व्यंजन है, तो स व इसकी आक्षरिक संरचना होगी। इसके बाद हमने उच्चारित किया है स्पष्ट, तो पहले दो व्यंजन है स और प, उसके बाद में अ है, बाद में ष्ट है, श और ट है, तो व व स व व, इस तरह से इसकी आक्षरिक संरचना है। मैं शब्द बोल रहा हूं स्त्री, स्त्री। अब स्त्री में देखिए स आ रहा है, त आ रहा है, र है और अंत में ई स्वर है, तो इसकी आक्षरिक संरचना है व व व और स्वर स। तो इस तरह से आक्षरिक संरचना जिस क्रम में हम स्वर और व्यंजनों का उच्चारण करते हैं उसके आधार पर ये आक्षरिक संरचना होती है और आक्षरिक संरचना को स्वर और व्यंजन के रूप में उसे दर्शाया जाता है। अब ये एक अक्षर की बात की, हमने एक अक्षर के शब्द उच्चारित किए। हम दूसरा शब्द उच्चारित करते हैं संपादक।
आप उच्चारण कीजिए, संपादक। देखिए, संपादक, संपादक एक शब्द है, इसका उच्चारण करते समय हमें तीन बार सांसें लेनी पड़ रही है। संपादक, संपादक, संपादक। तो सम तक हमने एक बार उच्चारण किया, पा दूसरी बार उच्चारण किया, फिर दक तीसरी बार उच्चारण किया। दक, क के बाद अ का उच्चारण नहीं है, ध्यान दे। तो संपादक, तो यहाँ जब जिस क्रम में आप लिखेंगे प्रयास करना पड़ रहा दक, तो हमें तीन बार सांसें लेने पड़ रही है इस संपादक शब्द का उच्चारण करने के लिए। इसलिए ये संपादक शब्द जो है तीन अक्षर का कहलाता है, इसमें तीन स्वर है। सम में एक अक्षर स्वर है, ठीक है, फिर पा में एक स्वर है, फिर दक में एक स्वर है। तो संपादक ये शब्द उच्चारित करने के लिए हमें तीन बार सांसें लेनी पड़ रही है और ये तीन अक्षर का शब्द कह रहा था। और इसकी आक्षरिक संरचना क्या होगी? जिस क्रम में व्यंजन और स्वरों का उच्चारण हमने किया है वो उसकी आक्षरिक संरचना होगी। व्यंजन, व्यंजन, स्वर, व्यंजन, स्वर, व्यंजन, स्वर, व्यंजन, इस तरह की इसकी आक्षरिक संरचना होगी। ऐसे कई सारे शब्द होंगे, आप उच्चारण करेंगे, उसमें जितने स्वर का उच्चारण होता है वो उतने अक्षर का शब्द कहलाएगा। जैसे दो व्यंजनों का, दो स्वरों का भी एक शब्द हो सकता है, आई ए, आई ए, ये तीन होगा, आई ए, आ ई ए, तीन बार सांसें लेनी पड़ रही है। आओ या जाओ, तो यहाँ दो बार सांसें लेनी पड़ रही है। कमल, क म ल, क के बाद अ का उच्चारण, म के बाद अ का उच्चारण, ल के बाद उच्चारण अ का नहीं है, कमल। तो ये दो अक्षर का शब्द हो गया है। इसकी आक्षरिक संरचना व्यंजन स्वर व्यंजन स्वर व्यंजन है। वस वस व, हाँ, ऐसा बोल सकते हैं आप, लिख सकते हैं, है ना। आकाश, आकाश शब्द लिया है, पहले स्वर आया है, बाद में व्यंजन आया है, उसके बाद स्वर आया है, उसके बाद व्यंजन आया है। तो सव, सव, इस तरह से हो गया है। तो दो बार स्वर आया है, दो बार इसका, दो बार हमें साँसें लेनी पड़ रही है। नमक, नमक, न के बाद अ, म के बाद अ, क, क के बाद अ का उच्चारण नहीं, नमक। तो यहाँ पर ये दो अक्षर का शब्द है, दो स्वर इसमें है। तो इस तरह से ये भाषा विज्ञान के अनुसार अक्षर की संकल्पना है, इसकी परिभाषा इस तरह की है, इसकी आक्षरिक संरचना इस तरह की होती है, जिस क्रम में व्यंजन और स्वरों का उच्चारण होता है उसी क्रम में हमें व्यंजन के लिए व और स्वर के लिए स लिखकर उसकी आक्षरिक संरचना हैं। यदि आप बैठना चाहते हैं तो मैं और आगे बात कर सकता हूं, आप बताएं, क्योंकि बातें बहुत करनी है, समय बहुत कम है। हम रूपिम के ऊपर आते हैं, रूपिम की बात करते हैं, करें? शैलजा, शैलजा शर्मा
जी सर, कीजिए सर।
कीजिए, ठीक है, ओके, धन्यवाद। तो हम रूपिम की बात करते हैं, रूप की बात करते हैं। अब रूप क्या है? जैसे आपने ध्वनि की बात की, ध्वनि विज्ञान की, उसी तरह से हम रूप, रूपिम विज्ञान की बात करेंगे, रूप विज्ञान की बात करेंगे, जिसको अंग्रेजी में मॉर्फोलॉजी कहते हैं। मॉर्फोलॉजी, मॉर्फ का मतलब शब्द से है, रूप शब्दों का होता है और जो रूप है उसके बदलते भी हैं, वो भी अलग-अलग प्रकार है। तो रूपिम, रूपिम इसमें एक शब्दावली है, जैसे स्वर्ण विज्ञान में आए थे स्वर्ण, स्वनिम और संस्वन, उसी तरह से इस रूप विज्ञान में भी इस तरह की शब्दावली आती है, रूप, रूपिम और संरूप। ठीक है, तो रूप ये शब्दों का होता है। हाँ, तो कोई भी स्वतंत्र शब्द जो है वो उस रूप में होता है। जैसे फल है, फूल है, ये एक शब्द है, पूर्ण अर्थ देता है, सुंदर है, ठीक है ना। जो पूर्ण रूप से अपने आप में अर्थ देता है उस शब्द को हम रूप कहेंगे रूप विज्ञान में। ठीक है, और इसको हम रूपिम भी कहते हैं। जब पानी लघुतम, बहुत छोटी से छोटी, अर्थवान, जो अर्थ प्रदान करे उस शब्द को, इस इकाई को हम रूपिम कहते हैं। ठीक है? A minimal pair of a word is called morpheme, ऐसा कहा जाता है। तो शब्द की लघुत्तम अर्थवान इकाई को हम रूपिम कहते हैं। अब रूपिम यहाँ दो प्रकार के होते हैं। रूपिम दो प्रकार के होते हैं, एक बद्ध रूपिम है, दूसरा स्वतंत्र रूपिम है। उसको हम मुक्त रूपिम कहेंगे। मुक्त रूपिम मतलब स्वतंत्र, वो अपने आप में अपना अर्थ प्रेषित करता है, उसको किसी की सहायता लेने की जरूरत नहीं है। ठीक है, वह शब्द भी स्वतंत्र रूपिम हो सकता है। जो शब्द अपने आप में पूरा अर्थ देता है वह शब्द स्वतंत्र रूपिम कहलाता है। जिसे मैंने पहले रूप कहा था वही रूपिम भी हो सकता है, वो स्वतंत्र रूपिम होगा। लेकिन बद्ध रूपिम क्या है? किसी जो बद्ध रूपिम है वो अपने आप में अर्थ नहीं देता, वो किसी दूसरे स्वतंत्र शब्द में जुड़कर अपना अर्थ प्रेषित करता है, उस अर्थ में नवीनता लाता है। ऐसे अंश को, ऐसे शब्द के अंश को हम बद्ध रूपिम कहेंगे। जैसे सुंदर शब्द है, हाँ, ये स्वतंत्र शब्द है। सुंदरता, सुंदरता एक शब्द है। अब इसमें दो भाग है, एक सुंदर है और दूसरा ता है। ता हम परसर्ग उसे कह सकते हैं, जो अपना अलग कार्य कर रहा है ना। सुंदर विशेषण है, सुंदरता भाव वाचक संज्ञा बन जाता है ता जुड़ने से, है ना, स्त्रीलिंग भाववाचक संज्ञा सुंदरता। तो ये जो तापन अलग अलग जो इस तरह से परसर्ग है जो मूल शब्द के बाद जुड़ते हैं, उनको हम बद्ध रूपिम कहते हैं। आप लोग उसे उपसर्ग परसर्ग ऐसा करते हैं, लेकिन हम उसको रूपिम कहते हैं। भाषा विज्ञान की शब्दावली में ये रूपिम है, बद्ध रूपिम और मुक्त रूपिम। अब ये बद्ध रूपिम जो है ये कहाँ कहाँ हो सकते हैं? मूल शब्द के जो स्वतंत्र शब्द है उसके पहले भी हो सकते हैं, स्वतंत्र शब्द के बाद भी हो सकते हैं, या स्वतंत्र शब्द के मध्य भी हो सकते हैं। कुछ भाषाओं में इस तरह से है। अब इस रूपिम को हम प्रत्यय भी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रत्यय कहते हैं। लेकिन हम तो हिंदी की शब्दावली में जिस तरह से संस्कृत में कहा जा रहा है उपसर्ग और प्रत्यय, उस तरह के कहने लगे हैं हिंदी में। लेकिन भाषा विज्ञान की शब्दावली में ये उपसर्ग और प्रत्यय इस तरह से नहीं है। वो उसमें अंग्रेजी में उनके पास यह है कि प्रीफिक्स, इनफिक्स और सफिक्स, ये सभी को अफिक्सेस कहा जाता है। अंग्रेजी में अफिक्सेस कहा जाता है। अफिक्सेस का मतलब प्रत्यय। ये प्रत्यय शब्द के पहले भी जुड़ जा सकता है तो इसको पूर्व प्रत्यय कहेंगे। ये प्रत्यय शब्दों के मध्य में जुड़ जाता है तो इसको मध्य प्रत्यय भी कहेंगे। और ये प्रत्यय जब शब्द के अंत में जुड़ जाता है तब इसको पर प्रत्यय भी कहेंगे। ये शब्दावली हिंदी की है, पूर्व प्रत्यय, मध्य प्रत्यय और पर प्रत्यय। ठीक है, इसको हम रूपिम कहते हैं और ये रूपिम बद्ध रूपिम कहलाते हैं, क्योंकि ये किसी स्वतंत्र शब्द में जुड़कर उस शब्द के अर्थ में विशेषता लाते हैं या अर्थ भी परिवर्तन करते हैं। जैसे मैं कहूं न्याय शब्द है, उसमें मैं अन जोड़ देता हूं, अन, ये हम मैं कहूंगा भाषा विज्ञान की शब्दावली में ये पूर्व प्रत्यय है, अन। अन के बाद डैश हम देंगे उसको, जब हम अलग अलग लिखेंगे, अन के बाद डैश और है शब्द के पहले एक डैश देंगे। इसका मतलब डैश ता का मतलब क्या होगा, उसके वो मूल शब्द के बाद में लिखा जा रहा है या उच्चरित हो रहा है। ठीक है, पन शब्द लिखेंगे तो डैश पन, इसका मतलब वो अंत में लिखा जाए, वो पर प्रत्यय है। मध्य प्रत्यय में क्या होगा, तो बीच में वो प्रत्यय लिखा जाएगा और दोनों बाजू में उसको डैश दिया जाएगा। हिंदी में ऐसे शब्द नहीं है। एक टैगलॉग भाषा है, टैगलॉग भाषा है, उसमें शब्द है पुलिट। पुलिट शब्द है कोशिश करना। अब इसमें पुमिलिट वो शब्द बन जाता है, पुमिलिट। पुमिलिट इसमें क्या हो गया, यम आई बीच में जुड़ गया है, P U L I T पुलिट।
फिर पुमिलिट हुआ, P U M I L I T, तो ये पी यू अलग होगा, पी यू अलग हुआ और एल I T अलग हो गया, उसके बीच में एम आई जुड़ा है, तो ये एम आई के बाद दोनों तरफ हम डैश देंगे, तब इसे हम कहेंगे मध्य प्रत्यय। और ये प्यूमिलिट का अर्थ होता है कोशिश करने वाला। देखिए उसमें कोशिश करना और ये कोशिश करने वाला, तो इस तरह से मध्य प्रत्यय जुड़ जाने से भी इस तरह से शब्द दूसरा बन रहा है और इसका अर्थ भी बदल रहा है, उसके अर्थ में नवीनता आई है। इस तरह से ये मध्य प्रत्यय कहलाता है, जो हिंदी में नहीं है, दूसरी भाषाओं में, कुछ भाषाओं में हो सकता है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे, तो मैंने आपको बताया कि पूर्व प्रत्यय और पर प्रत्यय, जिसको हम बद्ध रूपिम कहते हैं, बद्ध रूपिम किसी स्वतंत्र शब्द में कुछ अंश जोड़कर वो अपना अर्थ प्रेषित करता है। कुछ जो वो थोड़ा छोटा सा अंश है जो अपना अर्थ प्रेषित करता है किसी शब्द में जुड़कर, उसे हम बद्ध रूपिम कहते हैं। ये बद्ध रूपिम पूर्व प्रत्यय भी हो सकता है, पर प्रत्यय भी हो सकता है और मध्य प्रत्यय भी हो सकता है। पूर्व प्रत्यय को आप लोग उपसर्ग कहते हैं, पर प्रत्यय को आप लोग परसर्ग कहते हैं। परसर्ग अलग है। अब कुछ लोग कारक को भी परसर्ग कहते हैं। कारक, कारक आपने देखा होगा, कारक चिन्ह है, हाँ, कर्ता कारक, कर्म कारक, है ना, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, हाँ, अधिकरण कारक, संबोधन कारक, इस तरह से जो कारक चिन्ह है, संबंध कारक, तो इन कारक चिन्हों को भी परसर्ग कहा जाता है। तो यहाँ रूपिम इस तरह से दो प्रकार के हैं। मुक्त रूपिम वह है जो स्वतंत्र शब्द है, जो अपना अर्थ प्रेषित करता है, और बद्ध रूपिम वह है जो किसी शब्द में जुड़कर अपना अर्थ प्रेषित करता है। ये इतना आपको ध्यान में रखना जरूरी है। इसमें आपके इसमें दिया हुआ है यहाँ पर उपसर्ग, मध्य प्र-, मध्यसर्ग, उपसर्ग, मध्यसर्ग और परसर्ग या प्रत्यय, ये शब्दावली जो दी है उसका मैंने खंडन आपको किया है, आपको बताया है कि हिंदी में हमें इस तरह से बोलना है, पूर्व प्रत्यय, मध्य प्रत्यय और पर प्रत्यय। उपसर्ग और प्रत्यय ये जो शब्दावली है वो संस्कृत की है और संस्कृत के जो है अगर हमारे जो व्याकरण वैयाकरणिक जो लोग है, लिखने वाले व्याकरण लोग हैं, उनका जो बेस है, पाया जो बेस है वो संस्कृत का रहा है और वो उसी तरह से उसको लिखते हैं और लिखे और वो हमारे सामने वो उसी तरह से आया हुआ है, ठीक है, इसलिए हम उसको उस तरह से कहते हैं। लेकिन हिंदी के व्याकरण में जब हम बात करेंगे भाषा विज्ञान की दृष्टि से तो ये इस तरह से बातें होगी। शब्दावली कह सकते हैं, पर प्रत्यय कह सकते हैं, परसर्गों को प्रत्यय, और इनफिक्स जो बताया है उसको मध्य प्रत्यय या मध्य सर्ग कह सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम आज रुकते हैं। यहाँ रूप विज्ञान की बात हुई। अब इसमें और भी बातें हैं जो कि मैंने आपको बताया था कि जो शब्द के आधार पर भी कुछ रूपिम होते हैं जो अर्थ प्रेषित करते हैं, अर्थ के आधार पर। जैसे कि बात स्पष्ट करना चाहूंगा, जैसे कि बहुवचन, बहुवचन शब्द बनाने के लिए जिन प्रत्ययों का सहारा लिया जाता है, रूपिम का सहारा लिया जाता है, उसका प्रयोग किया जाता है, वे रूपिम कौन से हैं? बहुवचन रूपिम कहलाते हैं। बहुवचन रूपिम, जैसे हम तो बहुवचन किसका किसका करते हैं? पुल्लिंग शब्दों का और स्त्रीलिंग शब्दों का, क्रियाओं का भी, है ना, बहुवचन करते हैं। <coughs> और इस विशेषणों का भी बहुवचन करते हैं, सर्वनाम का भी बहुवचन करते हैं। तो जब संज्ञा शब्दों का हम बहुवचन करते हैं और या तो पुल्लिंग बहुवचन जो प्रत्यय है या रूपिम है वह कौन सा है? ये। जैसे लड़का शब्द का बहुवचन क्या होता है? लड़के। <coughs> तो आ निकलकर ए जुड़ जाता है। उसका मूल रूप जो है धातु रूप कहेंगे, लड़क होगा। जैसे लड़का है और उसमें पन हम जोड़ देते हैं तो उसमें से आ निकल जाता है, लड़कपन हो जाता है, है ना।
तो लड़क हम यहाँ बात करेंगे, लड़क तक हम लेंगे और उसमें हम ये जोड़ते हैं तो लड़के हो जाता है, आ जोड़ते हैं तो लड़का हो जाता है और ये जोड़ते हैं तो लड़की हो जाती है, ठीक है ना। तो <coughs> पुल्लिंग आकारांत जो शब्द है, आकारांत का मतलब आ से अंत होने वाला, इसका बहुवचन रूप करते समय <coughs> एकारांत होता है ये, तो बहुवचन प्रत्यय, पुल्लिंग बहुवचन प्रत्यय क्या हुआ, ये हुआ। कुछ ऐसे शब्द है उसका हम लोग सरल बहुवचन रूप करते हैं तो उसमें कुछ नहीं जुड़ते, है ना, उसमें कुछ नहीं जुड़ता। जैसे मकान है, उसका बहुवचन हम सरल बहुवचन रूप करेंगे तो केवल मकान होगा, लेकिन ये है इसके साथ हम बहुवचन मकान शब्द के साथ यदि कुछ परसर्ग जोड़ देते हैं या कारक चिन्ह जोड़ते हैं तब ये मकानों होगा, मकानों, नो, ओ, ओ, इस तरह से अनुनासिक स्वर उच्चरित होगा अंत में, मकानों, कमरों, हाँ, लड़कों, लड़कियों। तो यहाँ बहुवचन तिर्यक रूप, तिर्यक रूप का मतलब जिस बहुवचन शब्द के साथ परसर्ग या कारक चिन्ह जुड़ जाते हैं तब उसका रूप जो बदलता है उसको तिर्यक रूप कहा जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये ओ भी एक बहुवचन रूप है या बहुवचन रूपिम है। अब लड़की शब्द है उसका बहुवचन करना है, या लड़कियां, या, या भी एक क्या है, बहुवचन, स्त्रीलिंग बहुवचन बनाने वाला रूपिम है। आ भी है, आ चिड़िया, तो पहले चिड़िया है उसमें चिड़िया, तो उसमें आ अनुनासिकता जुड़ गई है, ठीक है। और यो तो वो, वो जुड़ गया है। तो रात है रातें, बहु है बहुएं, ये, ये जो जुड़ गया है ये बहुवचन प्रत्यय है या बहुवचन रूपीम है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर <coughs> तो रूपी ये भी कहते हैं। आज का वक्तव्य यही समाप्त करते हैं। धन्यवाद। कल हम और मिलेंगे।